मत्ती रचित सूसमचार आठवा अध्याए इसी से न कहना परंतु जाकर अपने आपको याजक को दिखला और जो चड़ावा मूसा ने ठहराया है उसे चड़ा ताकि उनके लिए गवाही हो। और जब वै कफर नहूम में आया तो एक सुबेदार ने उसके पास आकर उससे बिंती की कि हे प्रभु मेरा सेवक घर में जोले का मारा बहुत दुखी पड़ा है। उसने उससे कहा मैं आकर उससे चंगा करूँगा। सुबेदार ने उत्तर दिया कि हे प्रभु मैं इस योग्य नहीं कि तु मेरी छट के तले आए पर किवल मुख से कह दे तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा। क्योंकि मैं भी पराधीन मनुश्य हूँ और सिपाही मेरे हाथ में हैं और जब एक से कहता हूँ जा तो वै जाता है और दूसरे को कि आ तो वै आता है और अपने दास से कहता हूँ कि यह कर तो वै करता है यह सुनकर ईशु ने अचंबा किया और जो उसके पीछे आ रहे थे उनसे कहा मैं तुम से सच कहता हूँ कि मैंने इस्राइल में भी ऐसा विश्वास नहीं पाया। और मैं तुम से कहता हूँ कि बहुतेरे पूर्व और पश्चम से आकर इबराहीम और इसहाक और याकूब के साथ स्वर्ग के राज में बैठेंगे परंतु राज के संतान बाहर अंध्यारे में डाल दिये जाएंगे वहां रोना और दातों को पीसना होगा। और इश्चु ने सुबेदार से कहा जा जैसा तेरा विश्वास है वैसा ही तेरे लिए हो और उसका सेवक उसी घड़ी चंगा हो गया। और उसने उन आत्माओं को अपने बचन से निकाल दिया और सब बीमारों को चंगा किया। ताकि जो बचन ये शाया भ़षदका के द्वारा कहा गया था वैह पूरा हो कि उसने आप हमारे दिरुबलताओं को ले लिया और हमारे बिमारियों को उठा लिया। इशु ने अपनी चारों और एक बड़ी भीड देकर उस पार जाने की आग्या दी। और एक शास्त्री ने पास आकर उससे कहा, हे गुरू, जहां कहीं तू जाएगा, मैं तेरे पीछे-पीछे हो लूंगा। इशु ने उससे कहा, लोमणियों के भट और अकाश के पक्षियों के बसेरे होते हैं, परन्तु मनुष के पुत्र के लिए सिर धरने की भी जगए नहीं है। एक और चेले ने उससे कहा, हे प्रभू, मुझे पहले जाने दे, कि अपने पिता को गार दूँ। इशु ने उसस के चेले उसके पीछे हो लिए, और देखो, जील में एक ऐसा बड़ा तुफान उठा, कि नाओ लहरों से धपने लगी, और वे सो रहा था। तब उन्होंने पास आकर उसे जगाया, और कहा, हे प्रभू, हमें बचा, हम नाश्वे जाते हैं। उसने उनसे कहा, हे अल्प व कि है कैसा मनुश्य है, कि आन्धी और पानी भी उसकी आग्या मानते हैं। जब वह उस पार गदरेनियों के देश में पहुँचा, तो दो मनुश जिन में दुश्टात्माएं थी, कबरों से निकलते हुए उसे मिले, जो इतने प्रचंड थे, कि कोई उस मार्क से जा नहीं सकता था, और देखो उन्होंने चिला कर कहा, हे परमेश्वर के पुत्र, हमारा तुछ से क्या काम, क्या तु समय से पहले हमें दुख दिने यहां आया है, उनसे कुछ दूर बहुत से सोरों का एक जुन्ड चर रहा था, दुश्टात्मा ने उससे यह कहकर बिंती की, कि कलाले पर से जपट कर पानी में जा पड़ा, और डूब मरा, और चरवाहे भागे, और नगर में जाकर ये सब बातें, और जिन में दुश्टात्मा थे, उनका सारा हाल कह सुनाया, और देखो सारे नगर की लोग यिशु से भेट करने को निकल आये, और उसे देखकर बिंत पानों से बाहर निकल जाओ